लोकसभा चुनावों के नजदीक आते ही मजदूर संगठनों ने भी इकट्ठे होकर काम करना शुरू कर दिया है। इसी के चलते हमीरपुर में हिमाचल प्रदेश इटक मजदूर संगठन ने अपनी कार्यकारिणी का गठन किया। इस अवसर पर इटक प्रदेश महासचिव महिमन चंद ने शिरकत की और मजदूर संगठन से जुड़े हुए पदाधिकारियों को आगामी चुनावों के लिए टिप्स दिए। इटक प्रदेश महासचिव महिमन चंद ने कहा कि जो पार्टी प्रदेश में मजदूर हित में काम करेगी, उनके पक्ष में मजदूर काम करेंगे। उन्होंने कहा कि अभी तक बीजेपी सरकार ने कोई भी मजदूर हित काम नहीं किया है, क्योंकि बीजेपी के चुनावी एजेंडे में आउटसोर्सिंग को लेकर बात की गई थी, लेकिन आज दिन तक कुछ भी नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि इसी मुद्दे को लेकर ईटक राज्यपाल और मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपेगी। महिमन चंद ने कहा कि ईटक द्वारा मांग पत्र सरकार को सौंपा जाएगा और अगर मांगे नहीं मानी जाती हैं तो ईटक कार्यकर्ता सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन करने से भी गुरेज नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि पहले गांधीवादी नीति से काम करेंगे और अगर सरकार नहीं मानी तो उग्र आंदोलन करेंगे।
इंटक एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, इंटक एक मजदूर संगठन है। हमारी विचारधारा है सर्वधर्म समभाव, हम उनको साथ लेके हम लोग चलते हैं और जो भी पार्टी, वो चाहे कांग्रेस पार्टी हो चाहे कोई और पार्टी हो, मजदूर हित में जो काम करेगी हम उनके साथ चलेंगे, जो मजदूर हित में काम नहीं करेंगी हम उनका विरोध करेंगे। अभी तक कुछ ऐसा हमें नजर आया नहीं है कि मजदूरों के हित में कोई विशेष बात कोई कही गई हो और इसके बारे में हम लोग विभिन्न स्तर पे विचार विमर्श कर रहे हैं और सरकार के के समक्ष हम एक ज्ञापन अभी हर जिला मुख्यालय से एक ज्ञापन मुख्यमंत्री महोदय को, राज्यपाल महोदय को हम देंगे, जिसमें सबसे बड़ी बात यही है कि ये जो प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, जो आउटसोर्सिंग हो रही है, खास करके भाजपा सरकार के एजेंडा में था कि खास करके ये जो इनका घोषणा पत्र था कि आउटसोर्सिंग को खत्म किया जाएगा, लेकिन आज की डेट में हम लोग देख रहे हैं कि वो आउटसोर्सिंग खत्म नहीं हो रही है, बल्कि जिन विभागों में कभी आउटसोर्सिंग नहीं थी वहां पे भी आउटसोर्सिंग को लागू किया जा रहा है। हम सब इसका विरोध करते हैं और हम, हम सरकार से ये मांग भी कर रहे हैं कि इस आउटसोर्सिंग प्रथा को खत्म करके सिर्फ एक आदमी को अमीर बनाने के बजाय आप जितने भी हमारे मजदूर साथी हैं, जितने भी हमारे कामगार हैं, जितने भी लोग यहाँ के हैं जो यहाँ पे दिन रात काम कर रहे हैं प्रदेश के नवनिर्माण के लिए, है, उनके लिए, उनके भले के लिए काम करें, ना कि किसी एक आदमी को अमीर बनाएं। जहां पे भी जो मांग है, हमारा एक संगठन का एक सिस्टम है जिसमें हम पहले अपना मांग पत्र सौंपेंगे, मांग पत्र नहीं मिला उसके बाद हम लोग उसके बाद हम उनको चेताएँगे कि नहीं होता तो हम हड़ताल तक भी जा सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आज तक ऐसा हुआ नहीं है। इंटक देशव्यापी संगठन है और बेशुमार इसकी सदस्य संख्या है और आज तक कभी हुआ नहीं है कि हमें इतना एक्सट्रीम स्टेप उठाना पड़ा है। वैसे भी हम गांधीवादी लोग हैं, तोड़फोड़, हड़ताल, इन सब चीज़ों से हम लोग दूर रहते हैं और जहाँ तक हमारी कोशिश यही रहती है कि विचार विमर्श से ही ये सारी की सारी समस्याओं का हल हो जाए और खास करके जितने हमारे मजदूर साथी हैं, हम उनका भी नुकसान नहीं करना चाहते, क्योंकि हम एक जिम्मेवार नागरिक है, जिम्मेवार संगठन के हम सदस्य हैं। हम ये भी नहीं चाहते कि देश का भी नुकसान हो।